सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करता हूं। है मतलब की cctv camera को उनकी enclosure की उनकी जो body होती cctv camera की उसके according हम इसे दो भगों में बाठते हैं पहला dome camera और दूसरा है bullet camera friends dome camera ideal है indoor use करने के लिए और bullet camera ideal है outdoor use करने के लिए वैसे आप indoor outdoor दोनों ही कोई ही use कर सकते हैं इसमें आप से आप एक image share कर रहा हूं यह जो image है यह dome camera की image है cctv dome camera इसी को बोलते हैं क्योंकि इसकी जो shape है वो dome की होती है इसलिए इन्हें dome कहा जाता है मैं पहले भी बता चको हूँ आपको यह camera's जो होते हैं indoor ideally use करने के लिए होते हैं indoor camera यही लगते है mostly बट आप इसका इस्तमाल outdoor भी कर सकते हैं इसमें कोई प्रिशानी नहीं है बट जो इसका idealism है वो indoor use करने का ही है जो यह बनाया जाता है वो indoor use करने के purpose से ही बनाया जाता है अब question यह put up होता है कि इसे dome shape ही क्यों लिए हमने indoor के लिए कोई और शेप भी ले सकते थे friends dome shape हम इसलिए लेते हैं क्योंकि यह wide angle provide करता है lens को जब हमे surrounding coverage चाहिए होती है तब हम जो है dome camera का इस्तमाल करते हैं friends आजकल जो cctv camera आ रहे हैं उन में night mode भी है night vision camera है आप सामने camera में image बे सकते हैं ladies जो हैं इसके अंदर आपको दिखाई दे रही होंगी तो night vision camera हैं dome cameras और weather proof भी है और सबसे important चीज़ जो features आजकल आ रहा है वो window resistance आ रहा है जो की burning इस इसको रोकने के लिए बहुत काम आता है friends indoor camera के लिए dome shape को ideal कहा जाता है क्यों कहा जाता है उसके हम आपके बारे में पहले बता चुका हूं कि सबसे important जो चीज़ है यह wide angle provide करता है जो है lens को जिससे जो है surrounding coverage बड़ी असानी से हो पाती है और जो दूसरा region है dome से प्लेने का indoor camera के लिए वो है कि इस shape के अंदर low light effect के उपर भी camera बहुत अच्छे से काम कर पाता है और clear vision दे पाता है friends मैं आप से यहां पर एक cctv camera की और जो है image share कर रहा हूं friends यह जो camera है यह भी dome camera है बट यह camera जो पिछे वाली image थी उससे different है उसमे ladies यूज हो रही है night vision के लिए यहां पर array यूज हो रही है array का इस्तमाल friends long distance coverage के लिए किया जाता है तक कि night vision के लिए आये ladies से जो better है array array friends इसमें night vision ज्यादा के लिए आता है और long distance friends तक clarity दे पाता है okay friends friends अब बात करेंगे blood camera के बारे में आपके सामने जो एक image मैं दिखा रहा हूं अभी आप देख सकते हैं इसमें जो camera आप देख रहे हैं यह blood camera है friends इसे blood camera क्यों बोलते हैं क्योंकि इसकी जो shape होती है इसकी जो body होती है इसका जो enclosure होता है वो cylindrical shape में होता है friends इसे bullet camera भी इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसकी shape bullet जैसी भी होती है okay friends इसका जो idealism है वो है outdoor purpose के लिए इसका main use होता है आप इसे indoor भी use कर सकते हैं बट इसकी जो main advantage है यूज करने की वो outdoor में ही इसका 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 better होता है weather proof होता है same to same mental resistance इसमें भी पाय जाता है आज़कर जो CCTV cameras आ रहे हैं जो की burning issues को रोकने में हमारी साहिता करते हैं friends इसके अलावा इसकी जो main advantage है वो है ये large area coverage करता है जब हमें large area cover करना होता है तब हम इस्तमाल करते हैं bullet camera का जब हमें surrounding area coverage करनी होती है तब हम इस्तमाल करते हैं dome camera का इसकी एक advantage है कि ये bigger lens यूज में आता है जैसे कि मैंने आपको dome camera के अंदर picture share की थी एक dome camera की जिसमें array और LED का फरक बताया था same to same friends bullet camera में भी ऐसा होता है आप array का इस्तमाल कर सकते हैं nitrogen ज़्यादा के लिए रहता है long range तक आता है okay friends तो ये अपना पहला जो step था वो complete हो चुका है CCTV camera की जो description थी dome और blade की वो मैंने shape के recording आप सबको बता दी है okay friends अब सलते हैं next friends visibility के basis पे हम CCTV cameras को दो हिस्सों में बाढ़ते हैं पहला है day night vision camera दूसरा है day vision camera friends day night vision camera वो camera होता है जो दिन और रात हमें दोनों ही समय पे जो है visibility clear दिखाता है picture quality अच्छी होती है कोई issue नहीं आता है इस तरह की cameras में friends हम IR features यूज़ करते हैं IR means infrared friends इस features की help की विज़े से हमें जो night vision जो हमारे आता है जब camera night mode में आता है तब हमें जो picture है तब भी clear मिलती है अंधेरे में भी बट वो picture black and white होती है बट अब जो है एक advanced technology आई है जिसके अंदर जो night vision जो है वो भी हमें color मिल जाता है ओके friends तो यह होगा आपका day night vision camera अब बात करेंगे हम day vision camera के बारे में friends day vision जो camera होता है इसमें visibility सर्फ आपको दिन में मिलेगी night mode पे यह camera जो है काम नहीं करता है इसकी खास बात यह होती है कि इनकी जो cost होती है वो day night vision camera के मुकाबले कम होती है क्योंकि इसमें IR जो features हैं यूज नहीं करते हैं friends कई बार ऐसा होता है कि किसी vendor company के पास माल लो कि किसी ATM में CCTV camera लगाना है तो ATM में 24 hours जो है light होती है तो night mode में camera जाने के chance होते ही नहीं है तो ऐसी condition में जो vendor companies होती है वो day vision camera का इस्तमाल करती है क्योंकि light जाने की तो जो chances है वो है ही नहीं तो 24 घंटे उसे light provide हो रही है camera को तो फिर day night vision camera लगाने की जूट नहीं है सर्फ day vision camera से काम चल सकता है साथ में costing भी इसकी कम आती है friends अब आते हैं third part पे यहाँ पर मैं CCTV camera को जो है divide किया जा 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 है दो parts में pixel based पे हमने यहाँ पे CCTV camera को divide किया है दो हिस्सों में पहला है analog camera दूसरा है HD camera friends analog cameras वो cameras होते हैं जो 360p यानिके 360p resolution पे work करते हैं और friends HD camera वो होते हैं जिनकी minimum resolution जो होती है वो 720p होती है यानिके 720p friends यहाँ A-P का मतलब होता है pixel जितनी ज़्यादा pixel होंगी image जो है उतनी ज़्यादा clear आएगी for example कि कोई analog camera है जिसकी जो pixel है वो 360p है तो इसका मतलब यह है कि 360p मिलके एक image मनाएंगी और HD camera में 720p resolution है तो इसका मतलब यह है कि 720p मिलकर एक image मनाएंगी friends यह practical बात है कि जितनी ज़्यादा pixel होंगी image clarity उतनी अच्छी होगी तो इसलिए HD camera आजकल काफी ज़्यादा चल रहा है और analog जो camera है वो market से replace हो चुका है analog camera की जो availability है आज के तारिक में friends वो ना के बराबर ही है market में यह analog camera वही camera होते थे जो पले color TV पर चल जाते थे बट आज अगर आप HD camera यूज़ कर रहे है तो आपको आपके पास एक LED display होनी चाहिए otherwise या फिर आपको switch का जो है इस्तमाल करना पड़ेगा HD camera में friends आपको 1MP, 1.3MP, 2MP, 4MP, 8MP, 5MP जितने ज़्यादा पिक्सल होंगे camera के उतनी ही ज़्यादा आपको clarity मिलेगी friends अगर आज की बात करें तो HD camera के अंदर भी 1MP और 1.3MP camera के availability भी ना के बराबर ही होगी है और minimum जो camera market में आज कल सबसी जावत सल रहा है वो 2MP है 2MP से निचे camera मिलना बहुत मुश्किल है market में friends हम यहाँ HD camera को भी तीन हिसों में बाढ़ते हैं patent के हिसाब से HD camera तीन तरह के होते हैं friends एक है number 1 पे HD camera means analog high definition camera number 2 पे है HD CVI और number 3 पे है HD TVI friends HD TVI पर अकेली company है Hick Vision जिसकी यह patent जो है technology है इसके बाद जो है HD CVI इस पे धुवा और CP plus जो है इस पे काम करते हैं बाकी world में जितनी भी CCTV companies है वो सब HD camera पे deal करती है HD में friends world wild company एक TVT है और इसके अलावा दिल्ली में जितनी भी local companies हैं जितनी भी vendor companies हैं वो सब HD camera पे deal करती है friends अब हम यहाँ CCTV camera को उसके zooming features के हिसाब से तीन भगों में divide करते हैं पहला है HD camera, second है IP camera और third है PTZ camera friends पहले बात करेंगे HD camera के बारे में इसके बारे में मैं आपको वीडियो की starting में बता चुका हूँ यह जो cameras होते हैं यह monitoring purpose के लिए यूज के जाते हैं domestic camera होता है आप mostly school, college या अपने घरों में देख सकते हैं इनी camera का इस्तमाल होता है इसमें zooming quality बहुत कम level पे होती है जब आप camera को zoom करके देखते हैं तो pixel जो है वो फटनी स्टार्ट हो जाती है उसका reason ही यह यह क्योंकि यह HD cameras होते हैं यह monitoring purpose के लिए बना जाते हैं ना कि zooming purpose के हिसाब से ओके friends friends अब बात करते हैं second IP camera के बारे में IP camera होता है internet protocol camera friends इसकी जो zooming quality होती है वो better होती है HD cameras से जो जो वेलर्स वगएरा होते हैं mostly वो यही use करते हैं उन्हें particular range तक zooming चाहिए बहुत long distance तक zooming quality नहीं चाहिए होती है तो उस हिसाब से IP camera जो है best होता है एक particular range तक आप जब camera को zoom करते हैं तो pixel quality जो है pixel जो है वो फटती नहीं है परन्तु उसके बाद एक particular level के बाद जब आप zoom करते हैं तो pixel इनकी भी फटनी स्टार्ट हो जाती है तो यह हुआ friends IP camera के बारे में मैंने आपको बता दिया है friends अब बात करते हैं third PTZ camera यह होता है pen tails zoom camera नाम से ही इसमें zoom आ रहा है friends इसमें zooming quality सबसे best होती है जब हमें best to best zooming quality चाहिए तब हम PTZ camera का इस्तमाल करते हैं बड़े-बड़े highways पे या 8 बटो पे इन्हीं camera का जो है use होता है friends PTZ camera में भी दो-तिन तरह की quality आती है यह camera में भी analog IP और camera होते है friends PTZ camera के अंदर mainly PTZ camera को जो है IP camera का ही एक type माना जाता है specially और दूसरा यह है सबसे important चीज है PTZ camera के बारे में जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ friends इसके अंदर जो है एक तरह की software application होती है जिसकी help से हम camera को control कर सकते है zooming quality के अलावा मैं एक अलग features बता रहा हूँ PTZ camera के बारे में आपको और friends मैं आपको यहाँ पर एक PTZ camera की जो है image शेयर कर रहा हूँ friends आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो image है वो एक PTZ camera की जो है image है okay friends friends मैं यहाँ फिर से CCTV camera को दो भागों में बाट रहा हूँ पहला है wired CCTV और second है wireless CCTV wired CCTV वो CCTV होता है जिसके अंदर हम CCTV wire का इस्तमाल करते है data signal और power signal को जो है transfer करने के लिए और wireless CCTV वो होता है जिसके अंदर हम CCTV wire का इस्तमाल नहीं करते है okay friends friends यहाँ पर हम फिर से CCTV camera को दो भागों में बाट रहे है पहला है C mount camera दूसरा है CS mount camera friends C mount camera और CS mount camera यह एक technical CCTV features है और C mount camera जो है पहले पराने टेम पे ज़्यादा यूज होता था अब जो camera जा रहे हैं वो CS mount camera आ रहे हैं उसका reason यह है कि जो C mount camera होता है उसमें हमें need पड़ती है 5mm ring की ताकि जो lens है वो image पे focus कर पाए but CS mount camera में हमें इस तरह की किसी भी ring की आफशकता नहीं पड़ती है इसकी जूर्त नहीं पड़ती है तो image पे focus करने के लिए तो हमें साथ में CS mount camera का हमें जो chipset होती है benefit क्या होता है कि in case अगर हम lens change करना पड़ता है तो क्या होता है कि night vision में dark circle मन जाते हैं CCTV में but CS mount camera में ऐसा नहीं होता है chances बहुत कम होते हैं तो advanced जो technology है modern technology जो है CS mount camera है friends अब बात करेंगे कुछ से cctv cameras के बारे में से cctv cameras के जो type हैं जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए ANPR अबलिक LPR camera automatic number plate रिकोगनाजेशन और अबलिक license plate रिकोगनाजेशन friends ये जो cameras होते हैं इनकी image जो होती है बिल्कुल blood camera जैसी होती है कि मैं आपको वीडियो की starting में ही share कर चुका हूँ अंदर सारा खेल chipset का ही होता है friends ये जो cameras होते हैं ये police force, security force जो होते हैं उनके ज़्यादा इस्तमालाते हैं कोई भी गाड़ी या फिर कोई car जैसे कितनी भी speed में निकले बट ये जो cameras होते हैं ये एक speedily जो car जा रही है उसकी भी number plate निकाल लेते हैं recognize कर लेते हैं ओके friends friends अब बात करेंगे wireless wifi camera के बारे में आपके सामने जो image है आप जो CCTV camera image में देख रही है wireless wifi camera है इस पर friends हमने एक video भी मनाया है हमारे channel रक्षम टेक पे आपको मिल जाएगा कैसे इसका इस्तमाल किया जाता है आप इस camera को अपने mobile में भी देख सकते हैं memory card इसमें इस्तमाल करना पड़ता है और mobile में एक application डॉलूड करने पड़ती है उसके बाद आप CCTV live और इसकी playback दोनू देख सकते हैं ओके फ्रेंट्स फ्रेंट्स वाइरलेस वाइफाई camera जो होता है घरों में mostly use होता है इसका और बहुत ही सस्ता पड़ता है ये client को और आज कल काफी trending में है बहुत इस्तमाल किया जा रहा है इसका सेम टू सेम वाइरलेस वाइफाई ये इंडूर camera है डॉम शेप में और आप इसमें आउट्डूर camera भी पर्चेज कर सकते हैं फ्रेंट्स अब बात करेंगे सबसे लास्ट टाइप है ये cctv camera की spy और hidden cameras spy और hidden cameras friends वो cameras होते हैं जिनका हमें पता नहीं होता कि ये सब आइटम जो है hidden camera हमारे जो है यूज किये जा रहे हैं वो spy camera होते हैं ये बहुत तरह के आते हैं friends मैंने याप एक image शेयर की है ये एक बलप जो है spy camera की जो है image है ये काफी सारे product में आते हैं जैसे की button spy camera watch घड़ी में भी spy camera आता है pen pen जो होते हैं वो उनमें भी camera आता है spy camera तरह काम करते हैं ok friends एक application होती है इसमें memory card जो है लगता है और एक application के थुरू हम इसे जो है पने mobile में देख सकते हैं काफी trending में है बहुत इसका जो है इस्तमाल होता है ok friends हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आपको cctv camera या उसमें किसी भी तरह की कोई परिशानी है तो आप हमें comment कीजिए हम आपको definitely reply जरूर करेंगे friends वीडियो को like, subscribe और share करना मत भूलिएगा